Hello friends, welcome in RPSC only YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हमें कौन सी वो पांच गलतियां नहीं करनी चाहिए जिससे हम आगामी जो REET का एग्ज़ाम है, चाहे वो RS का एग्ज़ाम हो, चाहे वो patwari का एग्ज़ाम हो, चाहे वो कांस्टेबल का एग्ज़ाम हो, उनमें हमें असफलता का मुंह देखना नहीं पड़े। तो हमें किन पांच जो मिस्टेक्स हैं उनको अवॉइड करना चाहिए। दोस्तों, ये जो पांच गलतियां हैं ये निरंतर उन स्टूडेंट्स से बात करते हुए ये पांच जो गलतियां तैयार की गई है जो निरंतर एग्ज़ाम में असफल होते रहते हैं, तो उन्होंने जो अपनी गलतियां स्वीकारी है जिसके कारण वो कंपटीशन एग्जाम में सफल नहीं हो पाते हैं, उसी के आधार पर ये वीडियो तैयार किया गया है। तो अब हम बात करते हैं एक एक गलती को सिलसिलेवार ढंग से देखते हैं। दोस्तों, जो कंपटीशन एग्जाम्स हैं उनमें असफलता का जो पहला कारण होता है, जो पहली बड़ी मिस्टेक्स होती है कि आप REET, कांस्टेबल और पुलिस वगैरह या RS वगैरह एग्जाम है या किसी भी कंपटीशन एग्जाम में सफल नहीं हो पाते हैं, तो वो होता है कि अभ्यर्थियों की एक मानसिकता होती है कि जब वैकेंसी आएगी तभी मैं किताब लेकर तैयारी करने बैठूंगा, वैकेंसी आने से पूर्व हम तैयारी नहीं करते हैं। दोस्तों, चाणक्य ने एक बात कही थी कि अगर शांति काल में स्वेद बहाया जाता है तो युद्ध काल में रक्त बहाने की कम जरूरत पड़ती है। यानी कि अगर शांति काल में पसीना बहाया जाता है तो युद्ध काल में हिंसा कम होती है और आपको कह सकते हैं आपके जो सैनिक हैं उनको खून कम बहाने की ज़रूरत पड़ती है। इसको हम इस तरह से ले सकते हैं कि अगर शांति काल में यानी जब वैकेंसी नहीं आती उससे पहले अच्छी पढ़ाई की जाती है तो फिर हमें कम चिंता, कम टेंशन का सामना करना पड़ता है जो वैकेंसी आ जाती है उन अभ्यर्थियों की तुलना में जो वैकेंसी के बाद जुड़ते हैं। तो जो मतलब जो रेस पहले शुरू कर देते हैं डेफिनेटली उनके रेस जीतने के चांसेस भी अधिक होते हैं। तो ये गलती आपको दोहरानी नहीं है अगर आप इन एग्जाम में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं। दूसरे मिस्टेक्स की बात करें दोस्तों, तो वो जो वन डे एग्जाम होते हैं, चाहे REET का एग्जाम हो, चाहे constable, patwari, R S P, S I, जो भी एग्जाम है, उनमें एमसीक्यू सॉल्व करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। जो असफल अभ्यर्थी होते हैं वो एमसीक्यूज कभी सॉल्व नहीं करते हैं। आपको चैप्टर पढ़ा, उसके बाद आपको उस चैप्टर पे अधिक अधिक एज मैक्सिमम एज, कोई लिमिट नहीं होनी चाहिए इसकी, एज मैक्सिमम एज आपको एमसीक्यू सॉल्व करने होंगे, तभी आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे, तभी आपका जो माइंड है वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सेट हो जाएगा। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट एमसीक्यूज पढ़ ले तो भी आप सब असफल कैंडिडेट की श्रेणी में ही आएंगे। पहले आपको चैप्टर अच्छे से पढ़ना है, कंसेप्ट समझना है, पूरे पार्ट को जिस भी गाइड से, स्टैंडर्ड बुक से पढ़ते हैं वहाँ से पढ़ना है, उसके बाद आपको एमसीक्यूज सॉल्व करने हैं। तीसरी कमी की बात करते हैं दोस्तों, तो वो जो गलती होती है वो होती है नियमित अध्ययन नहीं करना। दोस्तों, नियमितता का सबसे महत्वपूर्ण रोल है आ, किसी भी कार्य में सफलता में, किसी केवल कंपटीशन एग्जाम में नहीं, ज़िंदगी में भी किसी भी कार्य में अगर आप सफल प्राप्त सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो नियमित होना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। असफल अभ्यर्थियों की ये आदत सी होती है कि वो तीन दिन बहुत ज़्यादा पढ़ेंगे और उसके बाद दस दिन पंद्रह दिन किताबों से ऐसे दूर हो जाएंगे जैसे कि मतलब उनके मतलब संन्यास ले लिया उन्होंने किताबों से।
तो आपको उस मानसिकता से बचना है, अध्ययन हमेशा नियमित करना है। आप सभी ने बचपन में खरगोश और कछुए की कहानी सुन रखी है और उस कहानी का यही मतलब सार था कि हमें नियमितता किसी भी काम में रखनी है। अगर हम पढ़ाई रेगुलर करेंगे, भले दो दो घंटे करते हैं, तो हमारे सफल होने के बहुत ही अच्छे चांसेस रहेंगे। इसके अलावा जो बारिश होती है, बारिश का पानी अगर तेज़ बरसात होती है तो बारिश का पानी बहकर चला जाता है, यानी वो टिकता नहीं है, जो और ज़मीन के अंदर नहीं जाता है भूजल के रूप में। लेकिन अगर थोड़ी हल्की हल्की बारिश होती है तो वो पानी रिस रिस के ज़मीन के अंदर चला जाता है। उसी प्रकार नियमित अध्ययन में हम कम पढ़ाई कर पाते हैं, भले ही दो दो से तीन घंटे चार घंटे, लेकिन वो रिस रिस के हमारे दिमाग में चला जाता है और हमारे सफल होने के चांसेज ज़्यादा हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो चौथी कमी होती है या चौथी गलती होती है जिसके कारण अभ्यर्थी सफल नहीं हो पाते, वो होता है नोट्स नहीं बना पाना। दोस्तों नोट्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि नोट्स हमारे काम आते हैं रिवीजन में, और रिवीजन के बिना किसी भी एग्जाम में सफल नहीं हो सकते। हमारे मानव मस्तिष्क की एक बहुत ही अच्छी विशेषता, विशेषता कहूँगा और गुण है कि हम चीज़ों को जल्दी जल्दी भूल जाते हैं, लेकिन ये भूलना पढ़ाई के क्षेत्र में आपके लिए अभिशाप बन जाता है और उस अभिशाप से मुक्ति हमें केवल और केवल नोट्स ही दिला सकते हैं। एक तरह से तपस्या, पहले पुराने टाइम में एक अभिशाप मिल जाता था, तपस्या करके या कुछ पश्चाताप करके उस अभिशाप से मुक्ति मिलती थी, और यहाँ हमारा अभिशाप है नोट्स बना के। नोट्स हमेशा शॉर्ट होने चाहिए, आ, तो आपको क्या वो एग्जाम के लिए रिवाइज करने में आसानी होगी। इसके अलावा लिख लिख के याद करते हैं तो याद करने के चांसेज भी अधिक होते हैं। दोस्तों नोट्स कैसे बनाने चाहिए और नोट्स का महत्व कैसा हो, अगर आपको इस तरह की वीडियो में इंटरेस्ट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम इस मतलब इस संबंध में भी वीडियो ला सकते हैं। पांचवी जो बड़ी गलती की बात करते हैं जिसके कारण अभ्यर्थी असफल होते हैं, वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है नकारात्मक विचार। एक चीज़ आपने सुनी होगी, मन के हारे जीत है, मन के हारे हार। यानी कि अगर आप पॉजिटिव सोचेंगे तो आपके साथ पॉजिटिव होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस होते हैं, अगर आप नेगेटिव सोचेंगे तो आपके साथ नेगेटिव होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो आपको अपने पॉजिटिव विचार शुरू से रखने हैं कि जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आपको पहली चार गलतियां नहीं दोहरानी है, उसके बाद ये लाना है। केवल ये नहीं कि पॉजिटिव सोचेंगे तो सफलता मिल जाएगी। आपको नियमित अध्ययन करना पड़ेगा, आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे, आपको एमसीक्यू सॉल्व करने पड़ेंगे, ये चीज़ें आपको करनी पड़ेगी। इसके अलावा नकारात्मक विचार हमें बिल्कुल नहीं रखने हैं, सकारात्मक रहना है तो हम सफल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो अब हम वापस एक बार समराइज कर लेते हैं कि हमें कौन-कौन सी गलतियां नहीं करनी है जिससे हम जो कंपटीशन एग्जाम है उनमें आप कह सकते हैं एक तरह से असफलता का जो हमें मुंह देखना नहीं पड़े। तो फटाक से हम देख लेते हैं एक बार सब चीज़ों को। एक तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ है कि हमें वैकेंसी का वेट नहीं करना है। वैकेंसी आए या नहीं आए, हमें तैयारी शुरू कर देनी चाहिए जिस क्षेत्र में हमें जाना है। उसके अलावा हमें एमसीक्यू ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करने हैं, हमें नियमित अध्ययन करना है, हमें नोट्स बनाने हैं और हमें नकारात्मक विचारों से दूर रहना है। तो दोस्तों होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को सुनने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।